लोकसभा चुनाव के बीच यूपी के बाहुबली और कुंडा से विधायक रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया की एक कदम से समाजवादी पार्टी को बड़ी राहत मिली है। इस कदम को समाजवादी पार्टी के समर्थन के तौर पर देखा जा रहा है। बता दें कि राजा भैया ने कौशाम्बी लोकसभा सीट से उतरे समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी के पिता इंद्रजीत सरोज से पुराना विवाद खत्म कर लिया है। कोर्ट में इंद्रजीत सरोज के खिलाफ दायर मानहानि का मुकदमा वापस ले लिया है। बता दें कि पिछले लोकसभा चुनाव में इंद्रजीत सरोज की टिप्पणी के बाद राजा भैया ने यह केस दायर किया था। इस बार कौशाम्बी लोकसभा सीट से इंद्रजीत सरोज का बेटा समाजवादी पार्टी से प्रत्याशी है। राजा भैया ने दो दिन पहले ही किसी भी दल को समर्थन नहीं देने का ऐलान किया था। बुधवार की रात इंद्रजीत सरोज ने बेटे पुष्पेंद्र सरोज के साथ राजा भैया से मुलाकात भी की थी। इसके बाद राजा भैया की सबसे करीबी एमएलसी अक्षय प्रताप सिंह उर्फ गोपाल जी ने एक चिट्ठी जारी कर राजा भैया के नए कदम की जानकारी साझा की। गोपाल जी ने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि पिछले लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी के कौशाम्बी सीट के प्रत्याशी इंद्रजीत सरोज ने चुनाव के कतिपय लोगों के बहकावे में आकर चुनावी सरगर्मी, चुनावी माहौल में जनसत्ता दल लोकतांत्रिक के राष्ट्रीय अध्यक्ष कुंवर रघुराज प्रताप सिंह उर्फ राजा भैया के बारे में कुछ टिप्पणियां की थी। इसमें जनसत्ता दल के कार्यकर्ताओं, राजा भैया और समर्थकों और जनमानस में इंद्रजीत सरोज के बयान से आक्रोश प्राप्त हुआ था। लोगों की राजा भैया के प्रति भावनाओं को ठेस पहुंची थी। इसके कारण राजा भैया ने इंद्रजीत सरोज के खिलाफ मानहानि का मुकदमा दाखिल किया था। यह मुकदमा एमपी एमएलए कोर्ट में चल रहा है। इसमें न्यायालय ने इंद्रजीत सरोज को धारा 500 दंड प्रक्रिया सहित से तलब किया है। गोपाल जी ने आगे लिखा कि तेरह पाँच दो हज़ार चौबीस देर शाम इंद्रजीत सरोज ने समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी और अपने बेटे पुष्पेंद्र सरोज के साथ राजा भैया से बेती राजभवन पर आकर मुलाकात की थी। पहले हुए गिले शिकवे और गलत बयानबाजी को भूलने का आग्रह किया था। राजनीतिक सुचिता को कायम करने का प्रयास किया। इसके कारण राजा भैया ने उक्त बातों को भूलकर अब न्यायालय में दाखिल मानहानि के मुकदमे को समाप्त करने की तैयारी कर ली है। राजा भैया ने अब मानहानि का मुकदमा न्यायालय से समाप्त करा लिया है। बता दें कि राजा भैया ने साल 2024 के लोकसभा चुनाव में किसी भी दल को जो है समर्थन नहीं देने का ऐलान किया। उनकी पार्टी जनसत्ता दल लोकतांत्रिक ने कौशाम्बी या प्रतापगढ़ सीट से इस बार अपना प्रत्याशी नहीं उतारा है। कौशाम्बी लोकसभा सीट में राजा भैया के प्रभाव वाले कुंडा और बाबागंज विधानसभा क्षेत्र आते हैं। यहाँ के दोनों विधायक भी जनसत्ता दल के ही है और ऐसे में कौशाम्बी लोकसभा सीट पर भाजपा और समाजवादी पार्टी दोनों राजा भैया का समर्थन चाहते हैं। दो दिन पहले कार्यकर्ताओं और समर्थकों की बैठक के बाद राजा भैया ने अपनी मर्जी से मतदान के लिए कह दिया था। इस बीच गुरुवार की रात समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी और उनके पिता इंद्रजीत सरोज राजा भैया से मिलने पहुंचे और अब केस वापस ले लिया गया है और इसको समाजवादी पार्टी से समर्थन के तौर पर देखा जा रहा है। फिलहाल देखना दिलचस्प होगा कि आखिर राजा भैया समाजवादी पार्टी को लेकर के क्या कुछ बड़ा ऐलान करते हैं। इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे next9political byte के साथ।